यह संसत के सेंट्रल हॉल से तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अब राश्पती अपने अभिभाशन के शिर्वात करेंगे संसत के संयुक्त सत्र को संबोधित करते हुए मुझे प्रशनता हो रही है मैं पुना नए बल्स की शुबकामनाओं के साथ सभी संसत सजस्यों को इस अइतिहासिक अवसर का साक्षी होने के लिए बधाई देता हूँ यह दसक भारत के लिए बहुत महात्कोर्ण है इस दसक में हमारी सुतंस्ता के 75 वर्स पूरे होने है इस दसक में हम सभी को मिलकर नए उर्जा के साथ नए भारत के निर्मान को गति देनी है मेरी सरकार के प्रियासों से पिछले पांच बरसों में इस दसक को भारत का दसक और इस सदी को भारत की सदी बनाने की मजबूत निव रखी जा चुकी है चाहे पूज बापु का ग्राम स्वराज का सपना हो बावा साहब आमबेटकर की सामाजिक नयाय की नीती हो नहरु जी का आदुनिक भारत बनाने का स्वपन हो सरदार पटेल का एक भारत स्रेष्ट भारत का संकल्प हो दीन दयाल उपाध्याय का अंतियोदय का लक्ष हो या लोहिया जी का समता समाज का दर्सन हो हम भारत के लोग मिलकर इन सपनों को पूरा करें माननी सदस्गर भारत का संविधान इन सपनों को पूरा करने में हम सभी का मार्क दर्सक है कुछ सब्ता पहले ही 26 नवंबर को संविधान के 70 वर्ष पूरे हुए उस दिन देश के 12 करोण नागरिकों ने सार्व जनेक रूप से संविधान की उद्देशिका को पढ़कर संविधान के पृति अपनी प्रतिवध्धता का संकल्प लिया हमारा संबिधान देश के प्रतेक नागरिक के अधिकारों की रक्षा के साथ ही देश के नागरिकों को उनके कर्तब्यों का बोध भी कराता है हमारा संबिधान लोक तांत्रिप्रक्याओं से हुए निरड़ेओं को देशबासियों द्वारा सुवकार किये जाने की अपेक्षा भी रखता है इसके साथ ही हमारा संबिधान इस संसत से तथा इस सदन में उपस्तित प्रतेक सदस्त से राश्रहित को सरवों पर रखते हुए देशबासियों की आशाओं आकांचाओं की पूर्ति करने और उनके लिए आवश्यक कानून बनाने की अपेक्षा भी रखता है मानिनी सदसिगान मुझे प्रशनता है कि पिछले साथ महिनों में संसद ने काम करने के नय कीर्थी मानिस थापित किये हैं इस लोकसभा के पहले सत्र में सदन द्वारा कारण निस्पादन पिछले साथ दसकों में एक नया रिकार्ड रहा है मेरी सरकार की द्रड़ एक्षा सक्ती के कारण मुसलिब महिलाओं को न्याय और अधिकार देने वाला तीन तलाग विरोधी कानून देश वासियों को नए अधिकार देने वाला उपभोगता संरक्षन कानून गरीबों की बचत रक्षा करने वाला अनियमित जमा योजना प्रतिबंद कानून गरीबों को चिटफंड स्कीमों के धोखे से बचाने वाला चिटफंड संसोधन कानून बच्चों के खिलाब यवन अपराधों की सजा सक्त करने वाला कानून सड़क हाथसों में कमी लाने के लिए मोटर वहन संसोधन कानून और ट्रांसजेंडर विक्तियों के अधिकारों को संद्रक्षन देने वाला कानून जैसे अनेक अइतिहासिक कानून बनाए गए है संबिधान द्वारा अपेक्षित इस दायत्यों को निवाने के लिए मैं संसत के हर एक सदस्ट का अभिनंदन करता हूँ मानेनी सदस्ट कर हमारी लोक तंत्रिक ब्यवस्थाओं पर देश की जनता द्वारा प्रकट किया जने वाला बेश्वास हमारे लोक तंत्र की निव को मजबूत करता है सुप्रीम कोड द्वारा राम जन्म भूमी पर फैसले के बार देश बासियों द्वारा जिस तरह परिफक्वता से बिवार किया गया वह भी प्रसंसनी है मेरी सरकार का इसपस्ट मत है कि पारस पर एक चर्चा पर चर्चा तथा वाद विवाद लोगतंत्र को और ससक्त बनाते हैं वहीं विरोध के नाम पर किसी भी तरह की हिंसा समाज और देश को कमजोर करती है माननी सदस्काण लोगतंत्र में सबसे पवित्र होता है लोगों से मिला जना देश देश की जनता ने मेरी सरकार को ये जना देश नए भारत के निर्मान के लिए दिया है एक ऐसा नया भारत जिसमें हमारी पुरातन संस्कति का गवरव हो और जो 21 सदी के विष्ट को अपने ज्यान की सकती से सम्रद करे एक ऐसा नया भारत जिसमें पुरानी समस्याओं के समाधान के साथ ही विकास के नए अध्याय लिखे जाए एक ऐसा नया भारत जिसमें गरीवों, दलितों, महिलाओं, युवाओं, आदिवाशियों और अल्प संख्यकों को परियात सुविधा मिले और आगे बढ़ने के नए अवसर भी एक ऐसा नया भारत जिसका हर छेतर विकास करे, कोई छेतर पिशड़ा न रह जाए, जहां आधनिक टेक्नलोजी का लाब समाज के आखरी छोर तक पहुँचे, तथा एक ऐसा नया भारत जो चोथी और द्योगी करांती में अगरणी भूमिका निभाए और विश्व मंच में नई उचाईयों पर पहुँचे, माननी सदस्गण, ऐसे नए भारत के लिए, तथा लोगों की अपेक्छाओं की पूर्ती के लिए, मेरी सरकार हर छेतर में परिवर्तल लाने के लिए, सराहनी इंगती और निर्ने छमता दिखाते हुए काम कर रही है, सरकार द्वारा वर्ड बैंक की इज आफ डूइंग बिजनिस की रैंकिंग में भारत 89 इस्थान उपर चड़ते हुए, आज 63 इस्थान पर है, Resolving Insolvency की रैंकिंग में भारत 108 इस्थान से 52 इस्थान पर और Global Innovation Ranking में देश 74 इसे 52 इस्थान पर पहुँच गया है, Logistics Performance Index में भारत ने अपनी अंतरराश्ट्री रैंकिंग में 10 अंकों का सुधार किया है, World Economic Forum की Travel and Tourism Competitiveness रैंकिंग में भारत 52 इस्थान से 34 इस्थान पर पहुँच गया है, हालाग अलग छेत्रों में ये सुधार अंतरराश्ट्री जगत को भी एक आवाहन है कि भारत ने पिछले 5-6 बरसों में किस तरह अपनी बुनियाद मजबूत की है और भारत के लोग कैसे नए भारत के नर्मान के लिए उत्साहित हैं, माननी सदस्का, मेरी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चलते हुए, पूरी निस्था और इमानदारी से काम कर रही है, आठ करोर गरीबों को मुफ्त गैस कनेक्शन, दो करोर गरीबों को घर, लगभग 38 करोर गरीबों के बैंक खाते, 50 करोर लोगों को पांच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा, 24 करोर लोगों को बीमा सुरक्षा कबच, धाई करोर से ज्यादा लोगों को मु मेरी सरकार की योजनाओं ने हर धर्म, हर छेत्र के गरीबों के हित्में समानता के साथ सहायता वा सुविधाय पहुचाई हैं और इसलिए देश के लोगों का विश्वास भी अर्जित किया है माननी सदस्गण, बंगाल की धर्ती के महान सपूत और जवाहलाल नहरूजी के नितरत वाली सरकार में उद्योग मंत्री रहे डक्टर श्यामा पुरशाद मुकरजी ने लोगसभा में कहा था कि एक लोगतांत्रिक संगही राज में एक एकाई के नागरिकों के मौलिक अदिकार किसी अन्यकाई के नागरिकों से अलग नहीं हो सकते क्या जम्मू कस्मीर के लोग उन मूल भू तदिकारों के हगदार नहीं हैं जो हमने सेस भारत के लोगों को दिये है आज साथ दसक बाद पूरे देश में इस बात की खुसी है कि डाक्टर श्यामा पुशान मुकरजी समेट करोड़ों स्वतंतता सेनानियों का सपना साकार हुआ है और जम्मो कस्मीर एवं लद्दाग के लोगों को महां के दलितों और महिलाओं को भी वही अदिकार मिले हैं जो बाकी देश बास्यों को प्राप्ट है संसत के दोनों सदनों द्वारा दो तिहाई बहुमत से संबिधान के अनुच्छे 370 और अनुच्छे 35 एक को हटाया जाना ना सिर्फ अितिहासिक है बलकि इससे जम्मू कस्मीर और लद्दाग के समान विकाज का भी मार्ग प्रिस्थ हुआ है मैं इस सदन के माध्यम से जम्मू कस्मीर और लद्दाग के लोगों को विकास की मुक्ध धारा से जूडने के लिए बहुत-बहुत बधाई देता माननी सदस्ट कर जम्मू कस्मीर और लद्दाख का तेज विकास वहां की संस्कृति और परंपराओं की रक्षा पारदर्सी, क्वाई इमानदार प्रशाशन और लोक तंत्र का सफसक्ति करण मेरी सरकार की प्रत्मिकताओं में है राश्पति शाशन के दोरान और केंदर सासित प्रदेश बनने के बाद जम्मू कस्मीर और लद्दाख में विकास की सभी परियोजनों में तेजी आई है बर्स 2018 के अंत में जम्मू कस्मीर की 4400 से अधिक पंचायतों में सांती पूर्वक चुनाव संपन हुए थे स्वतंदरता के बाद पहली बार वहां 300 से अधिक Block Development Council के चुनाव भी कराए गए है अब वहां के लोगों को स्वक्ष भारत अवियान, उज्ज्वला योजना, आईश्मान भारत योजना, उजाला योजना, डीबीटी तथा खाद सफसिडी का पारदर्सी तरीके से पूरा लाब मिल रहा है परदान मंत्री आवास योजना के तहट जहां मार्श 2018 तक जम्मू कस्मीर में लगबग 3500 घर बनाए गए थे वहीं दो साल से भी कम समय में 24000 से ज़्यादा घरों का निर्मार पूरा किया गया है इसके अलावा जम्मू कस्मीर और अलदाक में कनेक्टिविटी, सिचाई, अस्पताल, परियतन से जुड़ी योजनाओं एवं IIT, IIM, AIMS जैसे उच्छ सिक्चा के संस्तानों की स्थाप्टना का काम भी तेजी से चल रहा है जम्मू कस्मीर में सेव की सीधी खरीद के लिए नैफिट को जिम्मेदारी दी गई है इससे कस्मीर घाटी के सेव उत्पादकों को विसेश तोर पर लाब मिला है और सरकार का दाइत भी है देश बासियों की बरसों से यह पेक्षा थी कि वो सुगमता के साथ करतारपुर साहिब के दर्सन कर पाए मेरी सरकार ने रिकार्ट समय में करतारपुर साहिब कोरिडोर का निर्मान करके गुरु नानक देवजी के गुरु नानक देव जी के पांच सो पचासमें प्रकासपर्व के आउसर पर इसे रास्ट को समर्पित किया गुरु नानक देव जी के पांच सो पचासमें प्रकासपर्व को देश और दुनिया में पूरे मांच सम्मान के साथ मनाने का आउसर मिलना मेरी सरकार के लिए सवभागी की बात है मेरी सरकार द्वारा स्री गुरू तेग बहदुर जी का 400 होँ प्रकास परव भी पूरी भब्रता और दिब्रता के साथ मनाया जाएगा देश की माननी सदसगन, देश की राजधानी दिल्ली में रहने वाले 40 लाग से जादा लोग बरसों से इस अपेक्षा में जी रहे थे कि एक दिन उने अपने घर का मालिकाना हक और गर्मा फूर जीवन जीने का दिखार मिलेगा दिल्ली की 1700 से अधिक कालोनियों में रहने वाले लोगों की इस अपेक्षा को भी सरकार ने पूरा थिया देश के किसानों, खेतियर मजदूरों, असंगठित छेत्र के मजदूरों तथा छोटे ब्यापारियों की अपेक्षा थी कि ब्रद्धा वस्ता में उनकी साहता के लिए पेंशन योजना सुरू हो मेरी सरकार ने न सिर्फ उनकी इक्षा को पूरा किया, बलकि अब तक इन पेंशन योजनाओं से करीब साथ लाग लावार्थी जुड़ चुके है पूज बापु ने स्वक्षिता को ईश्वर की उपासना से बढ़ कर बताया था पिछले 2 अक्टूबर को गांदी जी की 150 जहनती पर देश के ग्रामीर अलाकों ने खुद को खुले में सोच से मुक्त घूसित करके राश्पिता के प्रती सच्ची सुद्धा व्यक्त की है अब हम सभी का दायत्व है कि इस दसक में अपने सहरों और गांओं को और अधिक स्वक्ष और सुन्दर बनाएं मानेनी सदस करो आज भी देश के ग्रामीर छेत्रों में लगबग 15 करोड घर ऐसे हैं जहां पाइप से पानी की सप्लाई नहीं होती है घर में पानी के ना होने से हमारी बहनों बेटियों का जीवन सबसे ज़्यादा मुश्किल हो जाता है साथ ही दूसित पानी से पूरे परिवार का स्वास्त खराब होता है देश के गाउं में हर घर तक परियाद मात्रा में शुद्ध पे जल पहुंचे इसके लिए मेरी सरकार ने जल जीवन मिसंद शुरू किया है केंदर सरकार सभी राज्य सरकारें इस्थानी निकाय और स्वहम से भी संसाय मिलकर इस अभिहान को जन अंदोलन में बदल रही है इस योजना पर आने वाले समय में तीन लाग साथ हजार करोड रुपए खर्च किया जाएंगे मेरी सरकार ने देश के सबसे संकट ग्रस ऐसे साथ राज्यों में जहां भूजल का इस्तर तेजी से घट रहा है वहां विशेश तोर पर अटल भूजल योजना सुरू की है माननी सदस्गर मेरी सरकार का सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास का मंत्र देश के प्रतेक नागरिक के साथ ही देश के अलग-अलग भूभाग और राज्यों से भी जुड़ा हुआ है मेरी सरकार मानती है कि जैसे समाज के आक्री छोर पर खड़े व्यक्ति के विकास को प्रात्मिक्ता मिलनी चाहिए वैसे ही विकास में पीछे रह गए छेत्रों के विकास को भी प्रात्मिक्ता दी जाए देश के 112 जिलों को एस्पिरेशनल डिस्टिक्ट आकांची जिले का दर्जा दे कर इनमें गरीबों के विकास से जुड़ी एक एक योजना पर सरकार बिशेश ध्यान दे रही है राज्य सरकारों द्वारा भी इन जिलों में युवा और अनुभवी अफसरों का ताल मेल बिठा कर सही नुक्तियां के गई हैं इसका परिणाम है कि इन जिलों में विकास के अनेक मापदंडों में प्रभावी सुधार हुआ और कई जिले अब अपने राज्य के आवसत के बराबर आ चुके हैं मैं प्रतेक आकांची जिले की टीम को इस सदन के माध्यम से बढ़ाई एवं शुब कामनाय देता हूँ माननी सदस्गण दिली से नार्थ इस्ट की भगोलिक दूरी से अधिक वहां के लोगों को दिलों की दूरियां खटकती थी मेरी सरकार ने पिछले पांच वर्सों में अथक परिस्ट्रम करके इस स्थिती को बदला है नार्थ इस्ट में कनेक्टिविटी बढ़ाने, इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करने और लोगों का जीवन आशान बनाने के लिए अभूत पूर्व गती से कारे किया जा रहा है सरकार के प्रियासों की बज़े से बर्स 2022 तक सिक्क्यम, मिजोरम, मनीपूर और नगालेंड की राजधानिया रेल नेटवर्क से जुड़ जाएंगे अगरतला, अखोरा, रेल लिंक पर भी काम तेजी से चलना है बर्स 2022 में ही अरुनांचल प्रदेश के हल लोंगी में बन रहे नए एरपोर्ट का काम भी पूरा हो जाएगा इसके अलावा गुहाटी में एम्स, नुमालीगर में बायो रिफाइनरी, मनीपूर में स्पोर्ट्स यूनिवरस्टी का भी निर्मार तेजगती से हो रहा है हाल ही में सरकार द्वारा नार्थ इस्ट गैस गिर्ट प्रोजेक्ट के लिए लगभग 9000 करोड रुपए सुखत किये हैं ये प्रोजेक्ट नार्थ इस्ट के सभी आठ राजियों में गैस बेस्ट एकॉनमी का आधार बनेगा पांच दस्कों से चली आ रही बोडो समस्या को समाप्त करने के लिए केंद्र और असम सरकार ने हाल ही में बोडो संगठनों के साथ आथिहासिक समझोता किया है इस समझोते से ऐसी जटिल समस्या जिसमें चार अजार से ज़्यादा लोगों की मृत्यू हुई उसका समाधान निकला है समझोते के बाद बोडो समधाय के विकास के लिए सरकार द्वारा एक हजार पांच सो करोर रुपए खर्च किये जाएंगे त्रिपुरा, मिजोरम, केंदर सरकार और बुरू जनजाती के बीच हुए ऐसे ही एक और अतिहासिक समझोते से ना सिर्फ दसको पुरानी समस्या हल हुई है बलकि इससे बुरू जनजाती के हजारों लोगों के लिए सुरक्षित जीवन भी सुनिश्चित हुआ है माननी सदसिगन देश के आदिवासी भाई बहनों को विकास की मुक्धारा में लाने के लिए मेरी सरकार संकल्प बद्र है पहली बार किसी सरकार द्वारा बन उत्पादों पर MSP का लाब दिया गया है मेरी सरकार का विशेष बल आदिवाशियों के स्वास्त सिक्षा और कौशल विकास पर है सरकार द्वारा कुछ सब्ता पहले ही देश में 400 से ज़्यादा एक लब माडर रेजिडेंशिल स्कूल खुलने का अभियान सुरू किया गया है हाल ही में अनसूचित जाती और अनसूचित जन जाती को लोकसभा और विधांसभा में मिलने वाला आरक्षण भी अगले दस बरसों के लिए बढ़ाया जा चुका है माननी सदस्गर मेरी सरकार अलपसंख्यक वर्ग की सामाजिक आर्थिक और सैक्षिक प्रगती के लिए भी निरंतर प्रियासरत है हुनर हाट के जरिये अलपसंख्यक वर्ग के दो लाग पैंसट हजार हुनर मंद कारीगरों को रोजगार के आउसर उपलब्द कराए गए मुस्लिम छात्र छात्राओं की सिक्षा निर्वाद जारी रहे इसके लिए बड़ी तादात में स्कॉलर्शिप दी गई है मेरी सरकार के विशेश आग्रेपर सौधी अरब ने हज कोटा में अभूत पूर ब्रदी की थी जिस बज़े से इस बार रिकार्ड दो लाग भारती मुसलिमों ने हज में इबादत की भारत पहला ऐसा देश है जिसमें हज की पूरी प्रक्रिया डिजिटल और आनलाइन की जा चुकी है सरकार देश भर में वक्व संपतियों का सत्प्रिस्ट डिज्टाइजेशन भी करा रही है जिससे इन संपतियों का उप्योग मुस्लिम समद्वाय के भले के लिए किया जा सके माननी सदस्गण मेरी सरकार द्वारा दिव्यांग जनों की आशाओं और पेकछाओं के प्रती पूरी संबेदन शीलता के साथ काम किया जा रहा है आरक्षण में ब्रधी, कानूनी अधिकार में ब्रधी के साथ ही सरकार ने 1000 से ज़्यादा सरकारी भवनों और 700 सो से ज़्यादा रेलवेज सेशनों को सुगम में बनाया है बीते 5 बरसों में हजारों कैम्प लगा कर दिब्यांग जनों को लगबग 900 करोड रुपए के उपकरण उपलब्द कराए गए है सरकार द्वारा दिब्यांग जनों का नेशनल डेटाबेस भी बनाया जा रहा है और 25 लाग से ज़्यादा दिब्यांग जनों को ईउनीक आइडेंटिफिकेशन कार्ड जारी किये जा चुके है मेरी सरकार ने अपने पिछले कारकाल में एक विशेश प्रयास शुरू किया था इंडियन साइन लैंग्विज डिक्सनरी का मुझे सदन को यह जानकारी देते हुए परसंदता हो रही है कि 6000 सब्दों की एक विशेश डिक्सनरी बनाई जा चुकी है माननी सदस्गन भारत ने हमेशा सर्वपंत समभाव पर विश्वास किया है लेकिन विभाजन के समय सबसे ज़्यादा प्रिहार भारत और भारत बासियों के इसी विश्वास पर किया गया है बिभाजन के बाद बने माहौल में राश्विता महत्मा गांधी ने कहा था कि पाकिस्तान के हिंदू और सिख जो वहाँ नहीं रहना चायते वो भारत आ सकते हैं उन्हें सामान में उन्हें सामान जीवन मुहिया कराना भारत सरकार का कर्तब है फूज बापू के इस विचार का समर्थन करते हुए समय समय पर अनेक राश्ट्री नेताओं और राजनेतिक दलों ने भी इसे आगे बढ़ाया हमारे राश्ट्री निर्माताओं की उस इक्षा का सम्मान करना हमारा दाइत है मुझे प्रशनता है कि संसत के दोनों सदनों द्वारा नागरिक्ता संसोधन कानून बना कर उनकी इक्षा को पूरा किया गया बिसेज कर बिसेज कर ऐसे समय में बितेज कर ऐसे समय में जब देश गांदी की इस कर पकाशी जैंती का पर्म मना रहा हूं तब आप सभी संसतों उनकी भावना को सदों कर रखा है मैं संसत के दोनों सदनों का तब सभी संसतों का अविनमन करता हूं मुझे नहीं सदक कर हम सभी हम सभी इस बात के साखी रहे हैं कि समय के साथ पाकिस्टान में आपके शक्रवक्तों पर हुने वाला प्रावना रहा है हाल ही में नंकाना सावमी जो हुआ उसे हम सभी ने देखा रहे हैं हम सभी का यह भी दाइप है कि पाकिस्तान में हो रहे अत्याचार्ण से पूरा विस्च पर्फित है। यह पाकिस्तान में अल्क cyanयों पर हो रहे अत्याचार्ण की निम्दा करते हूब विस्च कमजाय से इसका संगानने और इस विछ अवश्चक कदम उठाने का भी आगरे करता हो Украї माननी सदस्गन मेरी सरकार का ये पुना इस्पस्ट करती है कि भारत में आस्था रखने वाले और भारत की नागरिक्षा लेने के एक चुट दुनिया के सभी पंथों के व्यक्षियों के लिए जो प्रक्रियाएं पहले थी वे आज भी वैसी ही हैं किसी भी पंथ का व्यक्षित इन प्रक्रियाएं को पूरा करके भारत का नागरिक बन सकता है तरनार्टियों को नागरिक्षा देने से किसी छेत्र और विशेश कर नार्थीस्ट पर कोई सांस्कृती प्रभाव ना पड़े इसके लिए भी सरकार ने कई प्रावधान किया है सरकार की सदी कहा जाता है और सरकार की प्रात्यमिक्ता इस छेत्र में युवा लीडर्शिप तयार करने पर भी है इस दसक में रिसर्च, इन्नोवेशन, इंक्यूवेशन और स्टार्टप के छेत्र का नितरुत्त हमारे देश के युवा ही करेंगे इस दसा में मेरी सरकार द्वारा लिए गए नीतिगत निर्णायों का लाग युवा शक्ती को नजंतर मिल रहा है आज दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टप इको सिस्टम भारत में है स्टार्टप इंडिया अवियान के तहफ देश में 27,000 नए स्टार्टप को महनता दी जा चुकी है पिछले पांच बरसों में देश में प्रदान कीएगे पेटेंट की संख्या चार गुना हो गई है और ट्रेड मार्क रेजिस्टेशन में पांच गुना ब्रद्धी दर्च की गई है इसकिल इंडिया अवियान नेशनल अप्रेंटिस से प्रमोशन स्कीम के माध्यम से युवाओं में कौशल विकास के साथ ही उन्हें स्वर उजगार के लिए जरूरी धन्बी मुहिया कराया जा रहा है मुद्रा योजना के तहित देश में पांच करोर चववन लाग से अधिक नए उद्यमियों ने रिण लिया है इस योजना के तहित अब तक दस लाग करोर रुपए से ज़्यादा कारण दिया जा चुका है माननी सदस्गम एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना को ससक्त करते हुए मेरी सरकार टेकनलोजी के माध्यम से देश वासियों के लिए एक ही करत वा संगठित विवस्ता विख्षित कर रही है देश में सीमलेस मोबिलिटी सुनिश्ट करने के लिए कुछ दिन पहले वन नेशन वन फास्ट टैक्स लांच किया गया है One Nation One Mobility Card के माध्यम से देश की अलग-अलग राजियों में यातायात के अलग-अलग माध्यमों में एक ही कार्ड के इस्तेमाल की सुविधा भी विक्सित हुई है सरकार द्वारा One Nation One राशन कार्ड की सुरुवार भी की जा रही है One Nation One Tax यानि GST ने भी टेक्नोलाजी के माध्यम से देश में पार दर्शी व्यापार को बढ़ावा दिया है जब GST नहीं था तो दो दर्जन से ज़्यादा अलग-अलग टैक्स देने होते थे अब टैक्स का जाल तो समाप्त हुआ ही है टैक्स भी कम हुआ है माननी सदसकर भारत जैसे संगी प्रणाली वारे देश में विकास की गती बढ़ाने के लिए आवश्यक है कि राज्यों के वीच विकास की योजनाओं में इस्परदा भी हो और राज्य अपनी योजनाओं के अनभो का लाग दूसरे राज्यों को भी दे मेरी सरकार इसलिए कमप्टीटिव कौपरेटिव फेडरलिजम प्रतिसवर्दी सहकारी संगवाद पर निरंतर बल देती रही है सरकार द्वारा राज्यों को जिला और गाउं के इस्तर पर रियल टाइम डेटा से मिलने वाली रैंकिंग प्रदान की जा रही है इसका प्रभाव स्वक्ष भारत विहान से लेकर इस आप डूइंग बिजनेस तक और स्मार्ट सिटी मिशन से लेकर आइस्पिरेशनल डिस्टिक्ट प्रोग्राम तक में नजर आता है सरकारें सही योजनाय बना सकें और लक्ष केनरित कारी कर सकें इसके लिए सेंसस से मिली जानकारी की महात्पूर भूमका होती है सेंसस में इस बार ये प्रकिया तेजी से पूरी हो इसलिए जानकारी कत्रित करने के लिए डिजिटल तखनीक का भी इस बल देते हुए नए हाइवेस, नए वाटर बेस, नए एयर बेस, नए आइवेस के निर्माण पर भी सरकान ध्यान दे रही है देश के इंफ्रास्ट्रक्चर में ग्रामीर सरकों का बहुत बड़ा योगदान है प्रधान मंत्री ग्रामीर सरक्योजना के जरिये देश के कोने कोने तक ग्रामीर सरकों का विस्तार हुआ है इन सड़कों को सुदर बनाने और उन्हें स्कूल अस्पताल वा मंडियों से जोडने के लिए परधान मंत्री ग्रामीर सड़क्योजना का तीसरा चरण सुरू किया गया है इसके तहर एक लाख पचीस अजार किलो मीटर की सड़कों का निर्मार और सुधार किया जाएगा सरकार द्वारा नदी जल मार्गों का विकास भी किया जा रहा है दिसंबर 2019 में पहली बार नेशनल वाटर वे टू के जरिये असम के पांडू तक कारगो कंटेनर पहुचा है इस वर्ष जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट के जरिये गंगा नदी पर हल्दिया में मल्टी मोडल टर्मिनल और फरका पर नैविगेशन लाग पूरा कर लिया जाएगा हमारा प्रियास है कि अगले वर्ष तक गंगा नदी पर बड़े ट्रांस्पोर्ट कारगो भी चलाए जा सके है सहरों में बेहतरीन पब्लिक ट्रांस्पोर्ट के लक्ष की तरफ तेजी से काम चल रहा है मेट्रो सुविधा का विस्तार देश के 18 सहरों में हो चुका है अभी तक 670 किलो मीटर मेट्रो लाइन चालू हो चुकी है और 930 किलो मीटर मेट्रो लाइनों पर काम चल रहा है दिल्ली मेरट एक्स्प्रेस वे पर तथा इस्टर्ण और वेस्टर्ण पेरिफेरल एक्स्प्रेस वे के निर्मान से दिल्ली और एंसी आर के निवाचियों को बहुत सुविदा हुई है मानने सदस्टर्ण फाइब ट्रिलियन डालर की अर्थवरस्ता के लक्ष को प्राप्त करने में देश के टियर टू और टियर थी सहर एक नई भूमका के साथ उभर रहे हैं स्वक्षिता हो सुविदाएं हो स्टार्ट अप हो या फिर दूसरा कारोबार चोटे सहरों की प्रगती उत्साह वर्दक है साल 2014 के बाद से ही चोटे सहरों में स्टार्ट अप्स की 45 से 50 शुत्सत की बृद्धी दर्द देखी गई है इसी तरह उड़ान योजना के तैट करीब 35 लाख लोग अब तक हवाई यात्रा कर चुके हैं पिछले वर्ष 335 नए हवाई मार्गों की अनमती दी गई है अनमान है कि आने वाले देशों में देश का आदे से ज़्यादा डिजिटल लेन देन किनी टियर 2 और टियर 3 सहरों में होगा चोटे सहरों और नए मध्यमवर के विकास को देखते हुए मेरी सरकार द्वारा उनकी अपेक्छाओं का पूरा ध्यान रखा जारा है 5 लाग रुपए तक की आय को कर्मुक्त करने से भी सबसे अधिक लाग छोटे सहरों के मध्यमवर को हुआ है मध्यमवर के जिन परिवारों की आय 18 लाग रुपए तक की है उन्हें 20 वर्स तक के होम लोन पर 5 से 6 लाग रुपए तक की बचत हो रही है घरों को बनाने की अधूरी और लंबित परियोजनाओं को पूरा करने के लिए सरकार द्वारा 25,000 करोड रुपए के फंड की जो विवस्ता की गई है उसका लाब भी सबसे ज़्यादा मध्यमभर को ही मिलेगा माननी सदस्क्राइब क्लीन इनर्जी के छेतर में भारत विश्यु में प्रभावी भूम का निभारा है सरकार के प्रियासों से अब देश में LPG कबिश 55 प्रतिस्यत से बढ़कर लगभग 97 प्रतिस्यत हो गया है सिटी गैस डिस्टिबूशन का अब देश के 407 चिलों में बिस्तार किया जा रहा है अब हम गैस बेस अर्थवरस्ता की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं मेरी सरकार ने परियावरन की दस्टी से अक्षे उर्जा के उत्पादन के लक्ष को बढ़ा कर 450 गीगावाट कर दिया है प्रदान मंत्री कुसुम योजना के माद्दम से देश में किसानों को 17 लाग से ज़्यादा सोलर पंप देने का लक्ष रखा गया है इसी तरह सरकार द्वारा सोलर रूफ टाप कारिकम के दूसरे चलर में 38 गीगावाट बिजली उत्पादन करने का लक्ष है माननी सदसकन देश वासियों के प्रियाश से भारत में पिछले चार साल में पेड़ और वन के छेतर में 13,000 बर्ग किलो मीटर की बिद्धी होई है इसी तरह बागों की संख्या में जो 2014 में 2226 थी वो जुलाई 2019 में बढ़कर 2967 हो चुकी है देश में बागों की बढ़ती संख्या संतोस का भिषय है वाईव और जल प्रदूर्शन से निपटने के लिए देश के 102 सहरों में सरकार नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम भी लागू करने जा रही है मुझे संतोस है कि सरकार द्वारा सुरू किये गए नमामी गंगे मिशन के सकारात्मक परणाम भी दिखाई देने लगे है इस मिशन के तहट 7000 करोर रुपए के प्रोजेक्स पर काम पूरा हो चुका है और 21000 करोर रुपए से अधिक के प्रोजेक्स पर कारव प्रगती पर है इन सारे प्रियासों का असर देश के परियटन छेतर पर भी दिख रहा है बीते कुछ बरसों से परियटन को बढ़ावा देने के लिए इससे जुड़े इंफ्रास्रक्टर पर अभूत पूर्व काम किया गया है हाल ही में देश की हेरिटेज बिल्डिंग्स के संदक्षन और संदेजी करण के लिए कोलकता से एक राष्ट ब्यापी कारिकम की शुरुवात की गई है स्वदेश दर्शन और प्रशाद योजना से तयार हो रहे आधनिक इंफ्रास्रक्टर से भी परियटन सेक्टर को मजबूती मिल रही दुनिया की सबसे उची सरदार पटेल की प्रतमा स्टेश्य वाफ यूनिटी को देखने आने वाले परियटकों की संख्या भी नित नए रिकार्ट बना रहे मानेनी सदस्ट करूँ देश की विरासत के संख्यों और देश के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले महान व्यक्चित्यों के प्रती सम्मान व्यक्ट करने को मेरी सरकार राष्ट निर्मार का प्रमुख अंग मानती है इसी सोच के साथ सरकार द्वारा सुतंदता संग्राम में हमारी आदिवासी वीरांगनाओं एवं वीरों के ससक्त योगदान को समर्पित म्यूजियम्स का निर्मान देश की अलग-अलग राज्यों में किया जा रहा है सरकार द्वारा वर्स 2022 में महान समा सुधारक और देश को दिखा दिखाने वाले राजा राम मोहन राय की दो स्थो पच्चासमी जैनती भी भववता के साथ मनाई जाएगी मानिनी सदस्गंड भारत के अंतरिक्ष कारिकम का लक्ष सदयो मानता की सेवा रहा है देश के अंतरिक्ष वज्ञाइन कों के अथक परिश्रम के कारण चंद्रियान 2 ने देश के युवाओं में टेक्नलोजी के प्रती नई उर्जा का संचार किया है मेरी सरकार द्वारा चंद्रियान 3 को स्विकृति दी जा चुकी है इस रो द्वारा मानो अंतरिक्ष यान, कारिक्रम, गगन यान तथा आदित एक मिसन पर भी तेजी से कारण हो रहा है माननी सदस्गन बदलते समय में देश की रक्षा से जूड़ी नई और जटिल चुनोतियों का सामना करने के लिए मेरी सरकार सेनाओं को और भी ससक्त प्रभावशाली और आधनिक बना रही है चीफ अफ डिफेंस स्टाफ सीडियस की न्युक्ति और डिपार्टमेंट अफ मिलेटरी अफेर्स का गठन भी इसी दिशा में उठाया गया खतम है इससे तीनों सेनाओं में समन्वे भी बढ़ेगा और सेनाओं के आधनिकी करन और उन्हें आत्म निर्भर बनाने की प्रक्रिया भी तेज होगी भारत की सेनाओं और सुरक्षा बलों के पास परियाब थत्यार, सुरक्षा उपकर तथा बुलिट प्रूफ जैकेट हों इस पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है उत्तर प्रदेश में अमेठी की आर्डिनेंस फेक्ट्री में रूस के साथ मिलकर दुनिया की आधनिक राइफल एके तोसो थीन, एके टू, जीरो थी का निर्मान सुरू किया जा रहा है हाल ही में जब तेजस के नेवल प्रोटोटाइप ने आई एनस विक्रमा दित पर लैंडिंग गी और उडान भरी तो प्रतेग भारती गर्व से भार उठा था सरकार द्वारा अंतरिक्ष में भी सुरक्षा के लिए इतिहासिक कदम उठाए गए हैं ए सेट के सफल परिक्षन से भारत अंतरिक्ष में विशेश मारक चमिता हसल करने वाला दुनिया का चोथा देश बन गया है मानेनी सदस्गन मेरी सरकार आतंगवाद के खत्रे से देश को बाहर निकालने के लिए पूरे शामर्थ और दर्टा से काम कर रही है आतंग के बदलते सुरूत को देखते हुए नागरिकों की सतरकता भी बहुत काम आती है जनता के सहयोग से आतंगवाद के विरुद लड़ाई में कितनी मदद मिलती है ये जम्मो कस्मीर में आतंग की गत्विद्यों में आई कमी से भी पता चलता है मेरी सरकार ने आतनकबाद फेलाने वालों के खिलाब कड़ी से कड़ी कारवाई के लिए SUरक्षा बलों को पूरी छूट दी वही है सरकार के निरंतर प्रियास्ते नार्थ इस्ट में सरक्षा की स्थिति में भी बहुत सुधार हुआ है देश में नक्सलबाद से प्रभावी छित्रों का दाइरा भी निरंतर सिमट रहा है माननी सदस्कार मेरी सरकार विदेश नीती को देश की आर्थिक और सामरिक सुरक्षा से जोड़ा महतपूर्ण पहलू मानती है हम अपने परोशी देशों के साथ कनेक्टिविटी को बढ़ा कर आर्थिक विकास और सम्पनता को गती दे रहे हैं नेबरूट फरस्ट की नीती हमारी प्रातमिक्ता है अपने परोशियों के साथ साथ विश्व के अन देशों के साथ हमारे संबंद मजबूत हुए है यही कारण है कि अनेक देशों ने अपना सर्वोच सम्मान भारत को दिया है आचियान और अफ्रीकी देशों के साथ अपने सहयोग को हम नए इस्तर पर ले जा रहे हैं भारत ने इंटरनेशनल सोलर अलाइंस के बाद CDRI यानि Coalition on Disaster Resilient Infrastructure नाम की वैस्ट्रिक साज़ेदारी की पहल की है